Hello everyone, welcome back to my channel future study. तो गाइस, जैसे कि आप सबको पता ही है कि जो कॉलेज है रीओपन हो चुके हैं दिल्ली यूनिवर्सिटी के। अभी एसओएल वाले ओपन नहीं हुए, लेकिन बाकी बाकी अदर स्टेट के ओपन हो चुके हैं कॉलेज। तो काफ़ी ज़्यादा जो स्टूडेंट ये बात पूछ रहे हैं कि जो हमारी ऑफलाइन क्लासेस है कब से स्टार्ट होने वाली है, जो हमारे पेपर होंगे वो ऑनलाइन होंगे या ऑफलाइन होंगे। तो ये बात हम आपको इस video में क्लियर करने वाले हैं। इसमें first semester student and four and six तीनों सेमेस्टर स्टूडेंट की बात की जाएगी और S L N C web regular student. अभी तक आपने हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन नहीं किया एंड WhatsApp Group को, तो ज्वाइन कर लीजिएगा। लिंक डिस्क्रिप्शन में आपको वहाँ एस एल लेटेस्ट अपडेट मिलती रहती है, तो प्लीज़ ग्रुप ज्वाइन ज़रूर कीजिएगा। तो सबसे पहली बात, जो फर्स्ट सेमेस्टर स्टूडेंट है तो उनकी ऑफलाइन क्लासेस कब से स्टार्ट होंगी, तो आप ये नोटिस देख सकते हैं। इसमें आपको एसएल वालों ने साफ बताया है कि जो आपकी ऑफलाइन क्लासेस अभी स्टार्ट नहीं होंगी, आपकी ऑनलाइन ही क्लासेस कंटिन्यू चलेगी। तो ये बात तो क्लियर हो गई कि आपकी अभी ऑफलाइन क्लासेस नहीं लग रही। तो आपकी ऑफलाइन क्लासेस आखिर लगेगी कब? तो जब आप फर्स्ट सेमेस्टर का पेपर दे देंगे तो आप सेकंड सेमेस्टर में जाएंगे जब आपकी ऑफलाइन क्लासेस लगेंगी, और ये आपकी ऑफलाइन क्लासेस मई के बाद देखने को मिलेंगी। मई जून में आपकी ऑफलाइन क्लासेस लगेंगी सेकंड सेमेस्टर की, जो न्यू एडमिशन लिए हैं 2021-22 में, ठीक है। और इसके बाद जो फोर्थ सेमेस्टर की है तो उनकी ऑफलाइन क्लासेस कब लगेंगी, तो जो आपकी ऑफलाइन क्लासेस है आपको मार्च में देखने को मिलेंगी। ऑफलाइन क्लासेस मार्च में मिलेगी और प्लस मई। और जो स्टूडेंट सिक्स सेमेस्टर में है तो उनके अभी तक एडमिशन भी नहीं हुए, तो उनके एडमिशन जो है फरवरी के लास्ट वीक तक आपके हो जाएंगे। जो एडमिशन होने के बाद फिर आपके जो मार्च 15 मार्च के बाद आपको ऑफलाइन क्लासेस स्टार्ट हो जाएंगे, तो आप अपने ऑफलाइन क्लासेस अटेंड कर सकते हैं। तो काफ़ी ज़्यादा ये कहते हैं कि स्टूडेंट कि हमें अपने कॉलेज का नाम नहीं पता कि हमें किस कॉलेज में स्टडी करने जा रहे हैं, specially new student first semester वाले। तो आपको अभी हम बता दें कि जब आपकी एस ओ एल से क्लासेस लगेंगी ऑफलाइन सेकंड सेमेस्टर के, जब भी आपको अपने कॉलेज के नाम पता चलेंगे, जब भी आपको एस एल वाले आपको कॉलेज के नाम बताएंगे, प्लस टाइमिंग बताएंगे और डे भी बताते हैं कि आपको किस दिन जाना है और किस दिन नहीं जाना है, ठीक है। तो इसके बाद और एक और बात और कि जो आपकी पेपर है ऑनलाइन होंगे या ऑफलाइन होंगे, तो ये पहले सबसे पहले ये आप नोटिस देख सकते हैं। इसमें आपको बताया गया था कि जो आपके पेपर है फिजिकल मोड में होंगे, मतलब ऑफलाइन होंगे, लेकिन ये नोटिस फेक है, तो इस पर बिलीव मत कीजिए। ओनली फर्स्ट सेमेस्टर स्टूडेंट की बात की जा रही है इस नोटिस में।
तो आपके जो पेपर है ऑनलाइन नहीं, ऑनलाइन ही होने के ज़्यादा चांसेस है, क्योंकि कोविड की केसेस तो कम हो गई, लेकिन जो आपके पेपर में ओनली वन मंथ है तो वन मंथ के अंदर एस वाले आपकी ऑफलाइन क्लासेस का अरेंज नहीं कर सकते। तो आप टेंशन मत लीजिए, आपके नाइन्टी परसेंट चांस है जो कि ऑनलाइन क्लासेस हो, टेन परसेंट है कि ऑफलाइन हो सकती है। तो अगर कोई भी इस पर ऑफिशियल नोटिस आएगी आपकी ऑनलाइन या ऑफलाइन के अकॉर्डिंग, तो हम आपको इस चैनल पर प्लस टेलीग्राम ग्रुप में बता देते हैं। तो प्लीज़ टेलीग्राम ग्रुप और चैनल से जुड़े रहिएगा। और जो four and six semester student, तो उनके जो मई में पेपर होने जा रहे हैं, तो मई में जो पेपर होंगे तो ऑफलाइन होंगे या ऑनलाइन होंगे। तो आपको एक बात अच्छे से क्लियर कर दे कि मई में पेपर है, आपके पास तीन महीने या चार महीने भी करीबन है, तो आपकी जो पेपर है ऑफलाइन ही होने के ज़्यादा चांस है, अस्सी परसेंट चांस है जो आपके ऑफलाइन हो, बीस परसेंट ऑनलाइन के। तो आपको एक चीज़ क्लियर हो गई कि आपके पेपर ऑफलाइन होंगे, ऑफलाइन अकॉर्डिंग स्टडी कीजिएगा। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर जरूर कीजिएगा। Thank you guys.